Hello and good morning all of you, welcome to Alpha IAS Academy. और आप सभी का स्वागत है एक बार फिर। और हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आज से polity की सीरीज़। जैसे पढ़ाते हुए आए हैं वैसे ही पढ़ेंगे। आ, जो क्लासिफिकेशन है वो laxmikanth के अकॉर्डिंग ही किया, किया गया है, जो चैप्टर वाइज laxmikanth में दिए हुए हैं, तो वहीं से आप देख लीजिएगा। इसलिए इससे कंटेंट नहीं बनाया, सीधा स्लाइड्स बनाई है, वो आपके साथ शेयर कर देंगे टेलीग्राम चैनल पे। लिंक नीचे दिया हुआ टेलीग्राम चैनल का, वहाँ पे हमारे जितने भी हमारे मटेरियल हैं, जितने भी हमारे कोर्सेज हैं, सब आपको मिलेंगे वहाँ पे। और Alpha IAS is the first institution in the country to provide you full course at no cost on YouTube, because हम लोग यूट्यूब पे पढ़ाते हैं इसलिए हमारी क्योंकि रनिंग कॉस्ट कुछ नहीं है, बारिंग फ्यू एडिटिंग वगैरह के, ठीक है, और हमारी अपनी लेबर। उसके अलावा जो आपका प्यार है वही यूट्यूब पे वही बहुत होता है हमारे लिए। और हम कोशिश करेंगे कि जितने भी कोर्सेज रहें सब आपको ज़्यादा से ज़्यादा एट नो कॉस्ट प्रोवाइड करें। आ, यही Alpha IAS का आइडिया है और इसी की इसी सोच के साथ हमने शुरुआत भी की थी, ठीक है। और polity हम लोग पढ़ाते चले जाएंगे, ठीक है। देखते हैं कितने लेक्चर की सीरीज़ बनती है। जैसे जो पहला लेक्चर जो है आज Historical Background, उसको हमने दो भागों में डिवाइड किया हुआ है, 1858 से पहले और 1858 के बाद, है ना। तो ब्रीफ सा रखेंगे एंड बिगन करते हैं। और आपको कोई भी समस्या हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, हमेशा आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर पे, वो नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो, आप कोई आप टॉपिक चाहते हैं कोई कि जिसमें हम वीडियो बनाएं तो आप हमें बताएं। उसी के साथ साथ हमारा एडिटोरियल डिस्कशन चलता रहता है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल होते हैं वो हम डिस्कस करते हैं हमारे जो फाउंडर हैं माधव के साथ। एंड वीकली करंट अफेयर्स हम करते हैं, डेली करंट अफेयर्स में हम बिलीव नहीं करते हैं क्योंकि वो ज़बरदस्ती वाली बात हो जाती है। लेकिन वीक में जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होते हैं वो हम दो सीरीज़ के अंदर चलाते हैं और वो उसकी पीडीएफ्स भी आपको at no no cost Telegram channel पे मिल जाएगी। और कुछ चाहते हैं तो बता दीजिएगा, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, ठीक है, कोशिश कर रहे हैं। और आप सभी का बहुत प्यार मिला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपका जो स्नेह है उसी से हम जो है आगे बढ़ने के लिए जो है मोटिवेट होते हैं। And it's a good journey and it's going good and lot more ground has to be covered. So beginning for the day, Historical Background पढ़ते हैं। तो बेसिकली हुआ क्या, देखिए हुआ क्या कि ईस्ट इंडिया कंपनी थी एक आपकी ब्रिटेन में, उन्होंने क्या किया कि 1600 की शताब्दी में लगभग 1600 के आसपास वो इंडिया है कि उन एलिजाबेथ वन ने उन्हें एक चार्टर दिया कि आप जाएं और भैया अपना ट्रेडिंग करें आराम से, जो काम है आप करें।
आपका इंडिया में जाके, ठीक है। तो आए 1600 से 1765 तक स्थिति सही थी, ठीक है। 1765 तक स्थिति सही थी, कंपनी अपना काम एज अ कमर्शियल बॉडी कर रही थी। 1765 में ये हुआ कि 1765 में कंपनी ने दीवानी राइट्स एक्वायर कर लिए, ठीक है, दीवानी राइट्स एक्वायर कर लिए, ठीक है, बंगाल के, बिहार के एंड उड़ीसा के। तो कैसे याद रखेंगे आप? बॉब से, बिहार, उड़ीसा, या जो उस टाइम उड़ीसा था, उड़ीसा और बंगाल की, खैर उस टाइम तो उड़ीसा वो सब एक ही प्रोविंस हुआ करता था, बंगाल, बंगाली प्रोविंस था, उसी के अंदर उड़ीसा था। तो इन सब के दीवानी राइट्स कंपनी ने एक्वायर कर लिए। तो होता क्या है कि जब लालच बढ़ता है तो बढ़ते ही चले जाता है और रुकता नहीं है, ठीक है। तो कंपनी का रूल हुआ काफ़ी 1947 में हमें जब तक आज़ादी नहीं मिली तब तक ब्रिटिश ने राज किया हम पे। तो सेवनटीन, सेवन सिक्सटी फाइव में दीवानी राइट्स एक्वायर कर ली ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। तो कंपनी का रूल जो है हमने दो भागों में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। आप एक 1773 से 1858 तक, एक 1858 से 1947 तक, ठीक है, जिसको हम क्राउन रूल बोलते हैं। क्योंकि 1857 में आपको पता ही है क्या हुआ, एक बवंडर मचा, अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वो हुई, ठीक है। और उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, हिस्ट्री में पढ़ेंगे, POLITY में पढ़ेंगे। देखो POLITY, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स सब आपस में इंटरकनेक्टेड है। ऐसा हम कभी नहीं बोल सकते कि ये सिलोज में वर्क करती है या ये कंपार्टमेंट में वर्क करती है, नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। कोई भी चीज़ कभी भी कंपार्टमेंट में वर्क नहीं करती है। जैसे हमारी बॉडी है, ठीक है, किडनी, हार्ट, हो सकता है कि अलग-अलग चीज़ें हों, लेकिन ये जब सिंक में काम करते हैं तभी हम अपनी बॉडी को ठीक तरीके से परफॉर्म कर पाते हैं, अपने जो एक्शंस हैं उसको सही तरीके से परफॉर्म कर पाते हैं, ठीक है। तो 1773 से स्टार्ट करते हैं। तो क्या वो बहुत सारे रेगुलेटिंग एक्ट आए और बहुत सारे उसका चार्टर एक्ट आए। वो आदत है पुरानी अपन लोगों की, ये जो हमारा लॉ लाने वाला जो कॉन्सेप्ट है इसीलिए उसको बोलते हैं कि कॉलोनियल लेगेसी, क्योंकि ब्रिटिशर्स को लॉ लाने की बड़ी अच्छी आदत थी, क्योंकि वो तो हम तो वो तो गुलाम बनाना चाहते थे ना हमें, तो इसलिए कहावत भी है इंडिया में कि you find me a man I show you the law. इतने लॉज हैं, ठीक है। मैं खुद स्टूडेंट रहा हूँ लॉ का, और ठीक है मैं मास्टर्स भी किए लॉ में, लेकिन you know अभी तक भी मतलब मैं बोलता हूँ कि वन परसेंट भी मैंने लॉ नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि मुझे छः सात साल हो गए उसको पढ़ते हुए, बट then ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं 1773 से। तो भैया सबसे पहले क्या है, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया, ठीक है। तो ये जो था ये पहला था जहाँ पे कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने कंपनी के ऊपर कुछ लगाम लगाने की कोशिश करी, ठीक है। तो this was the first step to control and regulate affairs of the East India Company. उन्होंने पहली बार कोशिश की कि अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी ठीक चल रही है 1773 तक। ईस्ट इंडिया कंपनी जो है एक कमर्शियल बॉडी है, उसके अलावा कोई रोल नहीं है उसका, ठीक है।
उसी के साथ जो इंग्लिश गवर्नमेंट थी या ब्रिटेन की गवर्नमेंट थी या इंग्लिश गवर्नमेंट थी, उन्होंने क्या किया कि पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस को डिफाइन कर दिया ये इसी के। उन्होंने कहा कि बेटा ऐसा है कि तुम अपने पॉलिटिकल फंक्शन अलग करो, अपने एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन अलग करो, है ना, हम जो है ये दोनों चीज़ हम एक साथ नहीं सहेंगे। तो उन्होंने डिफाइन कर दिया कि भैया आपको पॉलिटिकल फंक्शन ही है, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन ही है। अभी भी राज कौन कर रहा है? राज ई आई सी ही कर रही है। अभी भी इंडिया में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट आई नहीं है, ई आई सी के भरोसे ही सब काम चल रहा है, ठीक है। और सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन होने के, क्योंकि हमारे पास क्या मैंने आपको क्या बताया, 1765 में हमारे दीवानी राइट्स आ गए। भाई दीवानी का मतलब क्या होता है? दीवानी मुकदमे आपने सुने होंगे। भाई दीवानी मुकदमे होते हैं जो रेवेन्यू से रिलेटेड होते हैं, है ना। तहसीलदार, अगर आप लोग कोई यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहा होगा या वेरियस पीसीएस की तैयारी कर रहा होगा तो आप पटवारी बनते हैं, नए तहसीलदार बनते हैं, उसके बाद तहसीलदार बनते हैं, एसडीएम बनते हैं, डीएम बनते हैं। एसडीएम डीएम्स के पास भी जुडिशियल पावर होती है, रेवेन्यू पावर होती है, ठीक है। और जो रेवेन्यू में पैसा बहुत है ऐसा बताया जाता है, हमें पता नहीं है, ऐसा बोलते हैं कि भैया रेवेन्यू में बहुत पैसा है, तो लेकिन हम अपने बच्चों से तो यही दरख्वास्त करते हैं कि हमेशा ईमानदारी से काम करें और बढ़िया से काम करें, क्योंकि ईमानदारी से काम किया हुआ पैसा ही आपको फलता है, ठीक है। उसके अलावा तो सब मिथ है, ठीक है। तो फीचर्स देख लेते हैं, फीचर्स क्या क्या थे। एक तो एक तो इन्होंने क्या किया कि जो गवर्नर ऑफ बंगाल था उसको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया। कुछ नहीं है, देखो कुछ हो कुछ नहीं रहा है, सिर्फ बातें होंगी बड़ी बड़ी कि गवर्नर ऑफ बंगाल को आपने क्या कर दिया, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया, ठीक है। उसके बाद आपकी प्रेसिडेंसीज थी मद्रास, बॉम्बे, उन्होंने कहा कि यार इसे अलग अलग नहीं रखते, क्या पहले पहले क्या था, ये तीनों प्रेसिडेंसी इक्वल थी, जो भी इनके गवर्नर होते थे वो तीनों इक्वल थे। अब इन्होंने क्या, क्या किया कि बंगाल के गवर्नर को बना दिया गवर्नर जनरल, और मद्रास और बॉम्बे के जो गवर्नर्स थे उनको इन सबॉर्डिनेट कर दिया किसके, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के, ठीक है। उसके बाद इसी एक्ट से 1773 में ये एक्ट आया, 1774 में क्या किया उन्होंने सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश कर दिया, ठीक है। अभी तो देखना, अभी आप स्टैब्लिश कर रहे हैं, थोड़ी, फिर थोड़ी देर बाद अपने आप को इसके परव्यू से बाहर कर लेंगे। दैट्स देखो ये शाड़ पत्ती की एकदम मस्त कहानी है, ठीक है, कि पहले वो सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश करेंगे, अभी हम देखेंगे अगले अगले दो एक्ट्स में वो अपने आप को सुप्रीम कोर्ट के परव्यू से बाहर कर लेंगे और इंडियंस पे ही लॉज लगेंगे, ठीक है। तो they establish a Supreme Court in at Calcutta, ठीक है। दे और जो सर्वेंट्स थे, जो भी उनके सिविल सर्वेंट्स थे जो काम करते थे कंपनी के, उनको उन्होंने बोला कि भैया आप घूस नहीं लोगे, ठीक है, आप ब्राइब नहीं लोगे, और आप प्राइवेट जो सर्विस है जो और भी काम करने लगते, भैया लग, पता लग रहा है कि इसने चाय की दुकान खोली हुई है, है ना, एक चाय वार और एक चाय वाला कोई बना हुआ है, उसने पता लग रहा है एक चाय की चेन बना रखी है, अलग से प्राइवेट काम भी चल रहा है, सरकारी काम भी चल रहा है, प्राइवेट काम भी चल रहा है। तो कंपनी ने बोला कि भैया ये नहीं होगा, ये गलत बात है, ठीक है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक नई बॉडी बना दी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। इसके बाद वो एक बॉडी और बनाएंगे बाद में, बोर्ड ऑफ कंट्रोल जिसको बोलेंगे। तो अभी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दी उन्होंने। क्या करेगा वो? Revenue, civil and military affairs को देखेगा, ठीक है। अब इतना हो गया 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में, ठीक है। उसके बाद उनका मन नहीं भरा, उन्हें लगा यार कुछ तो लैकुना है। फिर वो लाए अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781। तो अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बना दिया था। अब जब सुप्रीम कोर्ट, अब भैया कोर्ट तो कोर्ट है, कोर्ट में गवर्नर जनरल भी आएगा। मान लिया आज के टाइम पे जो सुप्रीम कोर्ट है, अगर मान लिया माननीय प्रधानमंत्री जी को सुप्रीम कोर्ट बुलाया तो माननीय प्रधानमंत्री जी को जाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अब ब्रिटिशर्स को तो अच्छा नहीं लगा यार, बोला हमने ही सुप्रीम कोर्ट बनाया और ये हमें ही पहले पड़ा है, तो बोला ऐसा करते हैं नया एक्ट लेके आते हैं। तो वो फिर नया एक्ट लेके आया जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट बोला गया। क्या बोला गया भाई? एक्ट ऑफ सेटलमेंट, ठीक है। उसमें क्या किया उन्होंने कि गवर्नर जनरल और गवर्नर जनरल के साथ एक काउंसिल होता था उस टाइम, भाई काउंसिल क्या करता था, उसको एड एंड एडवाइस करता था वेरियस सब्जेक्ट्स पे। उसको क्या किया कि ये इसके सुप्रीम कोर्ट के जुरिस्डिक्शन से बाहर है, इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं कर सकता, ठीक है भाई कोई बात नहीं, नहीं कर सकता। उसके बाद उन्होंने बोला कि जो रेवेन्यू मैटर्स है, क्योंकि पैसा आ रहा था उधर से, अपने को तो क्या मतलब है, अपने को तो पैसे बनाने से मतलब है, तो उधर से पैसा आ रहा था, उन्होंने कहा यार सुप्रीम कोर्ट बाहर ये स्टे लगा दे रहा, कभी कभी ये कुछ हो जा रहा, मतलब पैसे में दिक्कत हो रही है। तो उन्होंने कहा कि रेवेन्यू मैटर्स को भी एग्जेम्प्ट कर दिया from the purview of Supreme Court, कि सुप्रीम कोर्ट से बाहर है, रेवेन्यू मैटर्स नहीं पड़ेगा। तो गवर्नर जनरल को बाहर कर दिया। उसके बाद उन्होंने बोला कि जो रेवेन्यू मैटर्स यहाँ से पैसा आ रहा है उसको भी बाहर कर दिया, हम अपने हिसाब से चलाएंगे, ठीक है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, इसलिए कहावत वहीं से बनी होगी, ठीक है। देन जो उन्होंने कहा कि जो भी लोग सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, ट्राई किया जाएगा कोर्ट्स में, उसको उनके पर्सनल लॉ से ट्राई किया जाएगा। भाई पर्सनल लॉ का मतलब क्या हो गया कि हिंदूज को आप हिंदू लॉ से गवर्न करेंगे, मुस्लिम्स को आप मुस्लिम लॉ से गवर्न करेंगे। तो आप समझ रहे हो क्या रहा है। इससे पहले एक यूनिफॉर्मिटी थी लॉ में, ठीक है। आज जो आर्टिकल 44 में यूनिफॉर्म सिविल लॉ की बात हो रही है, लेकिन ये तो क्या है, ये तो भेदभाव है, क्योंकि उन्हें तो तोड़ना है। भाई ब्रिटिशर्स का एम क्या है, ब्रिटिशर्स का एम अभी स्टार्ट हो गया कि भैया एक यूनिफाइड सोसाइटी है, यूनिफाइड सोसाइटी को हम गवर्न नहीं कर सकते, तो इन्हें हमें वेरियस फ्रेगमेंट्स में तोड़ना पड़ेगा, कास्ट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे, ठीक है। जब तक 1911, जब तक पार्टीशन, अगर आप 1905 1911 का जब पार्टीशन हुआ है बंगाल का आप पढ़ेंगे तो यहाँ वहाँ पे यूनिफाइड फ्रंट पाएंगे आप हिंदू एंड मुस्लिम्स का, ठीक है। बट आप देखो कि सीड्स, आप साइकोलॉजी भी समझो, आप फिलोसफी भी समझो, भाई polity में जो पढ़ रहे हो ये laxmikanth में लिखा हुआ है, फैक्ट्स तो आप पढ़ लोगे, लेकिन आपको जो है एनालिटिकल भी बनना है, तो आपको प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी करनी है यहीं पे, ठीक है। तो अभी क्या किया इन्होंने सीट्स बनना शुरू कर दिया, उन्होंने पर्सनल लॉ से गवर्न करो भैया, हिंदू को हिंदू लॉ से, मुस्लिम्स को मुस्लिम लॉ से।
अब उन्होंने कहा किया, अब अब क्या किया उन्होंने, अब उन्हें लगा यार ये प्रोविंसेस भी बहुत चौड़े हो रहे हैं तो इनको भी ज़रा पावर कम करो। तो उसके लिए क्या किया उन्होंने, अब देखो गवर्नर जनरल बहुत बार हम बोलेंगे तो उसको हमने जी जी लिख दिया है यहाँ पे, ठीक है। उन्होंने कहा कि अपील जो है, जो प्रोविंसेस से जो अपील आएंगी, प्रोविंशियल कोर्ट्स भी होते थे, अब उसके खिलाफ भाई जिसके खिलाफ ऑर्डर आ जाएगा वो तो अपील में जाएगा। अब जब अपील में जाता था तो सुप्रीम कोर्ट चले जाता था। तो उन्होंने कहा कि यार गवर्नर जनरल की तो काउंसिल की जो पावर है वो कमज़ोर हो रही है। तो बोला रुको बेटा अभी सही करते हैं इसको। बोले कि जो अपील आएगी वो गवर्नर जनरल काउंसिल के पास आएगी, सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन और नैरो कर दिया उन्होंने, ठीक है। उस टाइम का सुप्रीम कोर्ट आज का सुप्रीम कोर्ट जैसा नहीं है। आज तो आर्टिकल 143 या 143 के अंदर सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कर सकता है। मतलब मैं कई बार मजाक भी करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट सूरज को वेस्ट से भी उगा सकता है, इतनी पावर है। मतलब nothing against the honourable court, but then that's the kind of power Supreme Court enjoy, and it's a matter of pride for us that the जजेस out there exercise it with utmost caution, ठीक है। हमने कभी भी ऐसा इंस्टेंस नहीं देखा। मैं गया भी हूँ सुप्रीम कोर्ट की, और कई बार हियरिंग्स भी देखता हूँ, आज तो आप हियरिंग्स देख सकते हैं यूट्यूब पे। कभी भी आप ऐसा नहीं पाएंगे कि उस जो एक्सरसाइज है या उस पावर का जो एक्सरसाइज है वो गलत तरीके से हुआ। There were instances in past जब उस पावर का गलत इस्तेमाल हुआ था, but then today the जजेस are very mature, they are very understanding, they use those rights only to prevent the rights of the citizens, they work in the favour of citizens, ठीक है। तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। उसके बाद क्या बोला उन्होंने कि गवर्नर जनरल का जो काउंसिल है, अब क्या कर रहे हैं हम, अभी हमने लोगों को तोड़ा, अब हम प्रोविंसेस को भी वीक कर रहे हैं। तो गवर्नर जनरल का जो काउंसिल है वो जो है रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकता है किसके लिए, प्रोविंशियल कोर्ट्स एंड काउंसिल्स के लिए, ठीक है। वो रेगुलेशन बनाएगा कि कैसे आप काम करोगे, ठीक है भाई, कोई नहीं, बना दिया उन्होंने। अब ये हो गया आपका एक्ट ऑफ 1781 हो गया अमेंडिंग एक्ट। उसके बाद थोड़ा पाँच सात साल और सही चला। उसके बाद एक पिट्स आ गए, एक पिट्स इंडिया एक्ट आया 1784। पिट्स ने आते ही क्या किया, या पिट्स इंडिया एक्ट में क्या हुआ कि जो पॉलिटिकल एंड कमर्शियल फंक्शंस थे किसके, कंपनी के, उनको अलग-अलग कर दिया गया, उनको डिफाइन कर दिया गया। किसको कर दिया, पॉलिटिकल एंड कमर्शियल फंक्शंस को, पॉलिटिकल एंड कमर्शियल फंक्शंस को अलग-अलग कर दिया। एक, एक बॉडी तो हमारे पास पहले से थी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, उन्होंने एक और बॉडी बना दी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। अब उन्होंने क्या बोला कि भैया जो कमर्शियल अफेयर्स हैं वो तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर देखेंगे, ठीक है, कमर्शियल अफेयर तुम्हें पैसा कमाना है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर पहले से बना हुआ है, तुम वो देखो। अब लेकिन अब हमें जो है थोड़ा सा लालच आ रहा है, अब हमें पॉलिटिकल अफेयर्स भी देखने हैं, क्योंकि भाई इंडिया वाले तो मैनेज नहीं कर सकते अपने आप को, है ना। ऐसा लगता था ब्रिटिशर्स को, ब्रिटिशर्स की ये फिलॉसफी थी कि Indians are not able to govern themselves, और ऐसे ही कुछ वेस्ट के देश सोचते भी थे। आज तो सिचुएशन चेंज हो गई है, ठीक है, बट then पहले सिचुएशन थी कि उन्हें लगता था कि इंडियंस जो है गवर्न नहीं कर सकते अपने आप को। तो उन्होंने कहा कि ठीक है भैया, एक पॉलिटिकल अफेयर्स के लिए भी बॉडी बनाते हैं, उन्होंने बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया पिट्स ने। ये मेजर चीज़ हुई थी पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में। क्या हुई थी? Political and commercial function of the company were differentiated. Commercial functions के लिए आपने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बना दिया, पॉलिटिकल अफेयर्स के लिए आपने बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया। अब इस बोर्ड ऑफ कंट्रोल का क्या, क्या काम था, ठीक है, तो रेवेन्यू तो कहाँ गया, रेवेन्यू तो कमर्शियल फंक्शन में आ गया, तो सिविल एंड मिलिट्री बचा। तो सिविल एंड मिलिट्री ऑपरेशन देखेंगे भाई आप, ठीक है, सिविल एंड मिलिट्री ऑपरेशन देखेंगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है। और जो रेवेन्यू है, जो रेवेन्यू है वो रेवेन्यू कोर्ट ऑफ डायरेक्टर तो जनरेट करेगा, लेकिन भाई कमर्शियल फंक्शन जो है, पैसा बनाने का जो काम है वो कोर्ट, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पास है, लेकिन वो कहाँ जाएगा, कैसे जाएगा, उसका कैसे यूज होगा, वो कौन डिसाइड करेगा, वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल डिसाइड करेगा। और पहली बार, पहली बार इस एक्ट के अंदर जो है इंडियन टेरिटरीज को ब्रिटिश पोजेशंस इन इंडिया बोला गया। तो पहले तोड़ो, अब तो थोड़ा कब्जा बन रहा है, अब कब्जा बना रहे हैं ब्रिटिशर्स की। कह देते ना, आप गाँव वाँव में जाएंगे तो वो जब खाली लैंड पड़ी हुई होती है, या आपने देखा होगा पट्टे की ज़मीन जो होती है या ग्राम समाज की जो ज़मीन होती है, उसमें क्या होता है, एक आदमी अपना बोर्ड, जो वहाँ का बाहुबली होगा, बोर्ड लगा देगा, बोलेगा ये ज़मीन मेरी है। दो चार लोग अपोज करते हैं, उसे वो पैसे पूसे दे के बिठा देता है। थोड़े दिन बाद वो ज़मीन उसकी हो जाती है, उसके बाद उसकी सेटिंग हो जाती है अंदर, उसके बाद थोड़े दिन बाद वो ज़मीन उसके नाम पे हो जाती है, थोड़े दिन बाद उस ज़मीन पे एक वो होटल बना देता है। तो ये आइडियोलॉजी है, यही ज़मींदारी आइडियोलॉजी भी थी, ज़मींदार ने भी ऐसे ही किया, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला, ब्रिटिशर्स ने क्या बोला कि British possession in India, British के पोजेशन हो गए, अभी तक वो कंपनी की प्रॉपर्टी थी, अब वो ब्रिटिश पोजेशन हो गए। तो अब क्या हो रहा है कि क्राउन हल्के हल्के अंदर आ रहा है, ठीक है। कोई नहीं, फिर इंडिया एक्ट 1784 भी गया, उसके बाद उन्होंने कहा थोड़ा सा चला आठ नौ साल सही, फिर आप वो लिया है चार्टर एक्ट ऑफ 1793। तो अब जो है रेगुलेटिंग एक्ट हो गया खत्म, रेगुलेट नहीं हो रहा, अब आएंगे चार्टर एक्ट 1853 तक। अब चार्टर एक्ट आ गया भाई 1793 का। उससे पहले एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी हुई 1786 में। 1786 में इस 1793 के चार्टर एक्ट के आने से पहले एक बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी हुई। 1786 में क्या हुआ, लॉर्ड, लॉर्ड कॉर्नवालिस आए। कॉर्नवालिस जो थे, कॉर्नवालिस लाइक मैं दबंग बॉय हूँ, उन्होंने गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया। उन्होंने कहा कि यार देखो मैं बनूंगा तो है, लेकिन मैं दो शर्तों पे बनूंगा। तो उन्होंने बोला ठीक है सर बताइए कौन सी शर्तों पे बनेंगे आप, ठीक है। उन्होंने कहा कि जितने भी काउंसिल के, मेरा काउंसिल होगा मुझे एड एंड एडवाइस करेगा, लेकिन जो डिसीजन हो मेरे ऊपर बाइंडिंग नहीं होंगे, मैं नहीं मानूंगा, अगर मुझे अच्छा नहीं लगेगा मैं जो मन करेगा मैं वो करूंगा।
कंपनी को लगा ठीक है भाई ब्रिलियंट बंदा है, चलो भाई करो। और बोला कि मैं कमांडर इन चीफ हूँ। पहले कमांडर ऑफ चीफ जो, जो होता था वो काउंसिल में से ही एक मेंबर होता था। उन्होंने कहा कि मैं कमांडर इन चीफ होऊंगा। कंपनी ने कहा ठीक है कमांडर ऑफ चीफ आप, आपकी ओवर राइडिंग पावर। तो 1796 में ये कहानी हुई थी। 1793 में जो ये ओवर राइडिंग पावर थी कि काउंसिल का जो सजेशन है उसको ओवरराइड कर सकता है गवर्नर जनरल, इसको जो है इन्होंने पुख्ता कर दिया, सीमेंट कर दिया। इन्होंने कहा कि हाँ भाई जितने भी फ्यूचर गवर्नर जनरल्स आएंगे वो जो है उनके पास ये वीटो रहेगा, ओवर राइडिंग पावर रहेगी, ठीक है। उसके, उसके साथ साथ क्या किया इन्होंने, गवर्नर जनरल को ज़्यादा पावर दे दी, बहुत ओवर राइडिंग पावर आ गई, ठीक है। जितनी भी प्रेसिडेंसीज थी बॉम्बे की, मद्रास की, वो सबॉर्डिनेट कर दी गई, पहले से ही थी लेकिन उस पर और कंट्रोल मजबूत कर दिया, ठीक है। उसके बाद एक काम और किया कि उन्होंने क्या किया कि सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही काम कर रही है अभी तक, आप ये देखिए, तो कंपनी की मोनोपोली है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है अभी ये मोनोपोली 1813 में जाके ख़त्म भी करेंगे, वो दो चीज़ों को छोड़ के, ज़्यादा नहीं, बस 20 साल बचे हैं। 1793 में हम पहुँच ही गए हैं। तो उन्होंने कहा कि ठीक है 20 साल के लिए आपकी मोनोपोली बढ़ा दी 1793 से 1813 तक। इसके बाद जो चार्टर एक्ट आएगा वो कौन सा आएगा, 1813 में आएगा, 20 साल के बाद आएगा, ठीक है। बीच बीच में कुछ कुछ आता रहता है लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है 20 साल के लिए हमने आपकी मोनोपोली बढ़ा दी, काम करो आप, ठीक है। और जो कमांडर इन चीफ था उन्होंने क्या बोला, commander in chief not to be a member of governor general council, ये एक अलग ही आदमी होगा, ठीक है। और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया था उन्होंने और जो उसके मेंबर्स थे उन्होंने कहा कि यार हम तो पैसा दे नहीं सकते, इंडिया, इंडिया से जो रेवेन्यू जनरेट होगा उसी से इनकी तनख्वाह तनख्वाह दी जाएगी, ठीक है। तो ये बन गया 1793 का चार्टर बन गया, 20 साल और निकल गए। अब आया चार्टर एक्ट ऑफ 1830, कंपनी वाले फिर खड़े हो गए हमारी मोनोपोली बढ़ा दो। इस बार ब्रिटिश सरकार ने बोला नहीं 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 नहीं, हम आपकी मोनोपोली नहीं बढ़ाएंगे, हम आपकी मोनोपोली नहीं बढ़ाएंगे, आपकी मोनोपोली को हम अबॉलिश करते हैं। यहाँ से जो है अब क्या होगा, अब इंडिया के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है इंडिया को खोलना चालू करेगी, ठीक है। अब देखो आप कैसे खोलना चालू करेगी, मोनोपोली स्टैब्लिश खत्म कर दी, किसकी, ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली खत्म कर दी, दो ही चीज़ में उनकी मोनोपोली रह जाती है, monopoly in tea and trade with China. उन्होंने कहा यार कुछ तो छोड़ दो, कुछ तो कमा लें। बोला ठीक है चलो, टी में तुम तुम्हारी मोनोपोली रही और चाइना के साथ ट्रेड में भी तुम्हारी मोनोपोली रही। उसके अलावा, उसके अलावा उन्होंने और कंपनीज को अलाउ कर दिया। उन्होंने दूसरी बात ये बोली कि ऐसा है तुम्हारा हो गया बहुत, अब जो सॉवरेनिटी है, जो तुम्हारी टेरिटरी है, जहाँ जहाँ कंपनी की टेरिटरी है, जहाँ जहाँ कंपनी की ज़मीनें हैं, अब उस पर क्राउन की सॉवरेनिटी है, क्राउन रूल करेगा।
क्वीन या किंग जो भी होता था वो क्राउन बोलते हैं उसको, तो क्राउन की सोवरेनिटी है। उन्होंने 1813 में ही क्रिश्चियन मिशनरीज को भी अलाउ कर दिया भारत में आने के लिए। किसके लिए? तुम आइडिया देखो, क्रिश्चियन मिशनरीज को क्यों अलाउ किया? फॉर एनलाइटनिंग द पीपल, कि पीपल को हम एनलाइटनिंग करेंगे कि ये जो है भटके हुए लोग हैं, ये जो है भटके हुए लोग हैं, मतलब we are the cradle of civilization, ठीक है, क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन है, मेल्टिंग पॉट ऑफ कल्चर है, और हमें एनलाइटन करने के लिए बस हमारी कुछ कुछ गलतियां हैं, हम लोग इधर से कमजोर हैं, हम लोग अपने आप को वीक मानते हैं। आपने देखा है ना, कभी भी जो पॉजिटिव बच्चा होगा, आज तो खैर लोग बात करने लगे हैं, कभी किसी से पूछना क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा बोले डॉक्टर बनना है, लॉयर बनना है, पुराने बच्चे। कभी किसी ने बोला देश का प्रधानमंत्री बनना है, यूएन का सेक्रेटरी जनरल बनना है। सिर्फ माइंड की बात है, अभी इधर माइंड पे ही गेम हो रहा है सारा का सारा, ठीक है। तो क्रिश्चियन मिशनरीज को अलाउ कर दिया भाई। देन दे अलाउड, जब क्रिश्चियन मिशनरीज आई तो ऑफकोर्स सी बात है उन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ाना ही था, ऑफकोर्स सी बात है। ये एक अच्छी चीज़ थी कि वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ाई गई, जिसके चलते हमारे जो बहुत सारे सुपरस्टिशंस थे वो खत्म होते चले गए। तो they allowed the spread of western education, ठीक है। And they also allowed the local government. Local government पहले से ही है, 73 74 अमेंडमेंट से नहीं आई है। बहुत लोगों को लगता है कि 73rd एंड 74th अमेंडमेंट एक्ट से ही लोकल गवर्नमेंट का जो है उद्घाटन हुआ था इंडिया में। नहीं भैया, ऐसा नहीं है, लोकल गवर्नमेंट जो है बहुत पहले से चली आ रही है, ठीक है, वेरियस फॉर्म्स में। तो they allowed the local government to impose tax. जो टैक्स पे नहीं करता था उसकी पिटाई होती थी, उसकी पिटाई होती थी, उसे पनिश किया जाता था, मतलब पिटाई तो नहीं होती, पनिशमेंट होता था वेरियस फॉर्म्स का, ठीक है। चार्टर एक्ट निकल गया 1813 का, 20 साल और निकल गए, 1833 का आ गया। अब इस टाइम एक बड़े इंटरेस्टिंग आदमी आए थे, लॉर्ड मैकुले, ठीक है, मैकुले माइनट्स पढ़ा होगा। एजुकेशन पॉलिसी उन्होंने पूरी चेंज कर दी थी इंडिया की, ठीक है। तो this is also known as the final step towards centralisation, this is also known as the final step towards centralisation, ठीक है। इस एक्ट में क्या हुआ, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया। 10 सेकंड देता हूँ, कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि पहला गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन था, ठीक है। हम्म, हम्म, ठीक है, yes you are absolutely right, Lord William Bentinck. Lord William Bentinck was the first governor general of India, और उसी को all civil and military power were given to him, ठीक है। Then governor general was given exclusive legislative power for the entire British India. अब वो क्राउन का लीज जो है British India, British possession in India बन गए थे, क्राउन की सोवरेनिटी बन गई। तो जितने भी लेजिस्लेटिव पावर हैं, लेजिस्लेटिव पावर का क्या मतलब होता है, रूल्स बनाना, रेगुलेशंस बनाना, लॉ बनाना, वो जो किसको दे दी गई, वो आपको गवर्नर जनरल को दे दी गई। गवर्नर जनरल का एक काउंसिल होता था, वो उसके साथ बैठ के करता था, ठीक है। वो अच्छा, एक और चीज़ इंटरेस्टिंग है कि इससे पहले भी जो भी रूल्स बनते थे उन्हें रेगुल कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देन कुछ भरोसा थोड़ा ना, रेगुलेशन बोलते थे। अब 1833 के बनेगा उसको एक्ट्स बोलने लगे, ठीक है, ये भी एक चीज़ है कि उसको एक्ट्स बोलने लगे, ठीक है। और अब जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की सारी मोनोपोली वोनोपोली खत्म कर दी। उन्होंने कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है प्योरली एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, प्योरली एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, उसका कमर्शियल फंक्शन वगैरह सब खत्म कर दिया उन्होंने, ठीक है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई इसमें कि उन्होंने कहा कि Indians will not be debarred from holding any place, office and employment under the company. तो एक टाइप से ये कोशिश थी 1833 में कोशिश होगी, अब 1853 में होगा असली काम, तो 1833 में एक्ट से, चार्टर एक्ट से कोशिश की गई कि भाई एक ओपन सिविल सर्विस सिस्टम खोला जाए, लेकिन फिर कोर्ट, एक हमारा हमने पढ़ा था हमारा cash on delivery court of director जो था उसने अपोज कर दिया, बोला नहीं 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 ये तो हमारी जॉब ले लेंगे, तो बड़े इंटेलिजेंट हैं, तो उन्होंने मना कर दिया। तो ये प्रोविजन उस टाइम ठंडे बस्ते में चला गया कि है नहीं, इसमें मज़ेदारी नहीं आई, ठीक है। लेकिन 1853 में फिर होगा। तो अब आ गए हम 1853 में। 1853 में क्या हुआ कि गवर्नर जनरल का काउंसिल था, तो उन्होंने कहा यार इसी को कुछ रिफॉर्म करते हैं। तो रिफॉर्म करते हैं तो उन्होंने कहा एक तो उसके मेंबर बढ़ा दिए उन्होंने, अब मेंबर हो गए छः, छः हो गए, छः हो गए तो अब छः को कुछ काम भी तो देना है, तो काम क्या किया उन्होंने, लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को अलग अलग कर दिया। देखो लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव फंक्शन में फ़र्क क्या होता है। लेजिस्लेटिव फंक्शन हो गया जो लॉ मेकिंग फंक्शन होता है, जो पार्लियामेंट करती है। पार्लियामेंट ने कोई लॉ बनाया तो वो, वो क्या हो गया, वो आपका पार्लियामेंट का एक लेजिस्लेटिव फंक्शन हो गया। अच्छा, मैं थोड़ा स्लो इसलिए पढ़ाना पड़ता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे की अलग अलग स्पीड होती है पढ़ने की। तो best viewed at 1.25x and 1.5x, no worries, ठीक है। एग्जीक्यूटिव फंक्शन क्या हो गया, ये पॉलिसी आएगी, ये स्कीम बनाई जाएगी, माइनॉरिटीज़ के लिए ये स्कीम होगी, वुमेन्स के लिए ये स्कीम होगी, ठीक है। तो ये क्या है, ये एग्जीक्यूटिव फंक्शन। इसको जो है अलग अलग कर दी, कर दिया गया फंक्शन को। उन्होंने कहा कि लेजिस्लेटिव काउंसिल को एक्सपेंड कर रहे हैं और लेजिस्लेटिव काउंसिल को ही उन्होंने उस टाइम लेजिस्लेटिव पावर दी और वो बना पहला इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल। 1853 में इंडिया का पहला लेजिस्लेटिव काउंसिल में आप बोल सकते हैं छः मेंबर थे, वो बना। उन्होंने कहा कि चलो छः मेंबर बढ़ा रहे तो थोड़ा सा, अब क्या है कि थोड़ा सा नरम हो रही है ब्रिटिश गवर्नमेंट, क्योंकि अपना होल्ड तो बना चुकी है। अब बोले कि यार प्रोविंसेस को भी थोड़ा पावर दे देना। उन्होंने उन्होंने बोला कि छः में से चार जो मेंबर्स आएंगे वो प्रोविंसेस से आएंगे, प्रेसिडेंसीज से आएंगे। कौन कौन सी, मद्रास, बॉम्बे, बंगाल एंड आगरा से, ताकि लोकल रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया जा सके, ठीक है। बोला ठीक है। Now civil services were made open in to Indians. 1853 में जाके वो काम हुआ जो 1833 में नहीं हुआ। Civil services were made open to Indians. और उसके लिए उन्होंने क्या किया, एक मैकॉले कमेटी बिठाई 1854 में। वो 1834 वाली कमेटी अलग है, वो एजुकेशन पे काम करेगी, वो हिस्ट्री में पढ़ाएंगे, ठीक है। ये 1854 में एक नई कमेटी आ गई, ठीक है। देन कंपनी का रूल बढ़ा तो दिया उन्होंने, लेकिन कब तक बढ़ाया ये नहीं पता, और एक खतरनाक काम कर दिया। उन्होंने कहा कि कभी भी टर्मिनेट कर सकते हैं हम, एनी टाइम टर्मिनेशन हो सकता है, ठीक है, तो ज़्यादा चौड़े ना हो, एनी टाइम टर्मिनेशन हो सकता है, ठीक है, आपकी रूल का। तो अब जो है होल्ड बना लिया 1853 में, बात यहीं रुकी, ठीक है। अब होगी अट्ठावन, अठारह सत्तावन की क्रांति, उसको हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। उसके बाद फिर चार्टर एक्ट आएंगे, ठीक है, इंडियन काउंसिल एक्ट आएंगे, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आएगा, ठीक है, तो वो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। So thank you all of you and we are always with you. Alpha IAS provides full, full foundation, always remember that. हम ऐसा नहीं बोलते कि दो लेक्चर यहाँ पढ़ें बाकी हमारी साइट पर पढ़ें, हमारी साइट भी है लेकिन वो डिफरेंट पर्पज़ के लिए, टेस्ट वगैरह देने के लिए, टेस्ट पोर्टल के लिए। कोशिश करते हैं कि टेस्ट भी आपको कम से कम बनाए, ठीक है। हमारी टेस्ट सीरीज चलती रहती है, मीन्स कि आप ज्वाइन कर सकते हैं उसको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत हो हम प्लेलिस्ट का नाम बता देंगे आपको। जितनी फाउंडेशन है, polity फाउंडेशन डालेंगे आप, साइंस एंड टेक फाउंडेशन डालेंगे, डिजास्टर मैनेजमेंट फाउंडेशन डालेंगे, सारे के सारे फाउंडेशन आपको Alpha IAS के यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे। वीकली करंट अफेयर सीरीज आपको मिलेगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल डिस्कशन आपको मिलेगा हर हफ्ते। And on that note I have to say you goodbye. Till then take care, bye bye, always keep smiling, keep healthy, and I shall see you soon. Bye bye.